नमस्ते दोस्तों केम चो मज्यामा मैं संजे न्यूटेरिस गार्डेनिंग एंड व्लॉक चैनल पर आपका स्वागत करता हूं आज मैं अपने गार्डेट देने जा रहा हूं गार्डन ओवर्व्यू तो मेरे गार्डन में खेले हुए फ्लावर्स और प्लावर्स आपको दि स्फ लगिगा मैंने पूरा हट आके क्लीं कर दिया है देख सकते हो आप छिए पूरा मट यहांसे उपडर से थोड़ा डूटा था उन्हीं पूरा मैंने थोड़ा तोड़ दिया वह दो देखिए एस्टा प्लांत लगे थे वो सब मैं थेम ुसमें प्लांट में ऐसे फूल आये हुए है काफी बड़ा प्लांट हो गया है लगवक्त तीन चार साल पुराना प्लांट है जो छोटी सी कटिंग लेके मैं लगाया था अभी मॉर्निंग का टाइम है सब साथ बज़े है यहां भी पिंक चंपा है इसमें इतनी ज्यादा फला वरीडिन नहीं होती है बस साल में एक अदवार हो जाती यह जीतनी वाइट में होती इतनी है बांट है पूरा प्लांडे से पूलों से परा हुआ है एक बड़ा नाक्चम पता इसकी प्रूनिंग मैंने कर दी यहां अलमांडा वाइन है इसमें इसमें भी बहुत प्यारे प्यारे फ्लावर आते हैं यह भी काफी बड़ी हो गई है अब स्रदी आयगी तो इसका ड्रमेंग सी प्रेड आएगा तिरे तिरे करके पती यह सारी गिल जाएगी यहां पर करी पता है यह भी सर्दी वाज़़ा से थोड़ी इसकी ग्रोध देरे तिरे इससे हो जाएगी जब तूँप तेश होगी तो ठीक हो जाएगा यहां पर विन का है और साथ में एलोवेरा लगे हुए है यह मेरा बर्गत का बॉंसाय है इसमें देखिए कुछ नए नए पक्तिया ब्रांच निकल रही है यहां से मैंने कुना जी कट कर दी साथ में यहां पर लगा है मेक्सिकन पिटोनिया इन में भी देखिए फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है अब तो काफी सारे फ्लावर खिलते है यह एक सोरा है यह मिनेचर वारा है विसकस और यहां पर यह मैंने देखिए ट्रेंगल हार की कटिंग फैंकी थी ऐसे ही गमले मे तो लग गई है टर्टल वाइन और दोनों साथ में डाले थे मैंने दूसरे प्लाट में से निकाल के सब हटा दिये त्रीस में डाले थे यहां पर्सुलेन की मैंने प्रूनिंग कर दिये बहुत बड़े-बड़े हो गए थे तो मैंने पूरा कट कर दिया थोड़ा साफ- सब मने घंग है है कि टूलसी के पॉते दैन रहने देए बाकि सब जो कहा था इतना में ओशरोग था सब अटना फेक दिया पूरा मैंने एरिया क्लेन किया है क⑉ट कल बहुत काम किया था पूर इसब कमले हाटा कि मैंने फुरा साफ किये बहुत ज़्ादा मिटी और पतिया हो गए थी कुछ अड़ेन प्लाइट में ने रिपोर्ट किये यहां से यह ईड़ेनिम्ट किया मैंने कि इस संप्लावर का प्लांट है इसमें दिखे बर्ड्स बनी हुई तो यह किसको भी मैंने रिपोर्ट किया है कि मेरे लपक सभी अड़ेने में इस टाइम कलिया बन रही है कुछ पत्तिया भी किरा रहे अपनी तो इस तरह से अड़ेने में देखिए यहां पर इस तरह का फ्लावर आया हुआ है एक यहां कलिया यहां बने हुए है इस पे भी है इसमी प्लांट नहीं किसमें इरह यहां गर्सें कर रही है है कि मिला और ग्राफ्टिंग पीसंद पर्छ्ट मिला ए experts मिला है था तो एक साल होने आया है इसमें कल्या बनी हुए दोनों ब्रांच पे यह मेरा पिंक वाला है कितना बड़ा फ्लावर के लावा है देखिए यह पीवाई है सेम कलर इसके मेरे पास तेन प्लांट है और इधर सारी ग्राफ्ट के नियमें इसको तो मैंने पहले ग्राफ्टिंग की थी और इसको तो मैंने एक ही मेना हुआ फिर भी यह में देखिए कलिया बन रही है और यह सब देखे दो मैंना जितना हुआ और इसमें दिखिया कल्या बनी हुई है इसमें बनी हुई है इसमें पर चोटी चोटी निकल रही है तो आर यहां बाकिसंग मेर्स सिट लिंग मैं पेड़ नमा एक अच्छी हो रही है पर इसके लिए द्ञाण भार भि bombmin करना है साथ ये पिंक वाला हिविसकस है ये भी अब तीरे दीरी डॉर्मेंसी में ठोड़ा जाएगा ये कनेर है कनेर में टाइम अच्छी हो रही है कि यहां पर भी कनेर के जो धम ले थे उसमें से जितने भी मैंने जो गनेस बेल लगां फरादी और यहां पूरे हटा प्लांट ना प्लांट लगें थे वहां प्लांट यहांते पूरा सब और एसे क्लेंड कर दिया त he he Him मैं देखी अब कलिया बन रही है कि मौसरोज कितने ज्यांदा इसमें से में हटाएं यह थे पाकी है इसमें भी अब ऊपो यह थोड़ WD न इसमें कलिया बन रही वह है कि इस प्लांट को वह आ एक मैं Confederate किया है। यह वाले को पिसका जो कम्ला था श्चोटा पढ़ रहा था और प्लांट का कॉडेक्स तिरे-दिरे इसका कॉडेक्स बढ़ा हो तिरे-दिरे यह जो ने इसको फिर बढ़े गंडे में जो मैंने कमले बनाई थे कर पे उसमें सिफ्ट कर दिया इसम में फिल्ए बने हुई है अब देखते है रिपोर्ट किया है कलिया खेलेगी या इधिर जाएगो पता नहीं नहरा पर इसमें भी कलिया बन रही है इसमें भी देख सकते हूं और पीछे की तरफ यह कटिंग से लगा हुआ डेने में इसने पूरा गमला तोड़ दिया था तो इसको भी मैंने रिपोर्ट किया है कि यह वाले सब प्रांट है सब में इस टाइम देखे कलिया बन रही है अब बागी सब गमलों में से मैं एक जितने भी का अश्पूस लगी थी सब निकल रही थी सब और ने हटा दिया यहां पर इसमें फ्लावर हो रही है इसमें भी देखे कि फ्लावर खिला था आप तीरे दिरे मुर जाने लगा है यह यह परपल वाला है कि यह दो मैने पहले मैंने जो क्राप्टिंग की थी वह इसमें दूसरी बार फ्लावर के लिए देखे यह और यहां यह पिंक वाला है डार्क एकदम पिंक है रेड कलर दिख रहा है रेड जैसा केमरे में थोड़ा पिंक आ रहा है बाकी डार्क रेड और ब्लैक कर एक फ्लांट पे मैंने तीन गृफिंग कि थी हाँ पीछे की तरफ प्लांट है इसमें मैंने पांच या चे गराफिंग की है देखे इन में भी कल्या बन रही है यह अलग यहां पर कलिया बन रही है इसमें भी यह वाइट वाला है यहां पर भी मरून है जब फ्लावर खिलेंगे तब पता चलेगा कौन-कौन से कलर खिलते हैं कि यह भी हिजाद सारे अडेने मेरे रखे हुए है सब को मैंने थोड़ा-थोड़ा ऐसे लगा दिया है कि गमले रख दिये हैं पास पास में कि यहां पर यह सिद्लिंग मेरी बाकी रहेगी ते रिपोर्ट करने की वह तो वह ऐसे के सी ग्रोध इतनी अच्छी ग्रोध हुई नहीं कि साथ में यहां पर जैट्रोफा है जैट्रोफा में भी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है आप देख सकते हूं कि ट्रेंगल हार्ट है कि एट्रेसी ना और यहां पर सारे मेरे स्नेक प्लांट जो मैंने अभी रिपोर्ट करके लगवक्त तीन गमले और बढ़ा दिये स्नेक प्लांट के यह दिखिए डिखिए दिखिए ते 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 तो एक रख गमले में प्लांट के पूरा गमला अगर बना कि इसकों बढ़ा दू ज्यादा कर दो कि अगर धान 안-ब्रड़त ध Pan 카 Rag को रिपोर्ट कर दिया है जिसमें ज्यादा प्लांट थे एकमें सिर यमिक में हैं बहुत ज्यादा पर वह गमला टूटे कर नहीं सलro अबैसे हुए है कि इसका सेट तयार होंगे तो मैं साथ सेया करूंगा किस तरह को सीट होते हैं यहां कनिने करीप्ता का प्लांट है कि साथ में सपाइडर प्लांट है कि यहां पे देखिए ऐसे रखे कि अ lot कि यह मैंने कटिंग लगाई थी कुछ सिंगल सिंगल पत्तिया तो देखिए इन में भी अब ग्रोध स्टार्ट हो गई है कि इस अब नहीं पत्तिया रही है बहुत ही खुब्सुरत दिखता है ब्लांट यहां पर ट्रेंगल हाड़त और हे यह साथ या पढहती और एक फंचेथा ब्लांट है और हैंकंकर प्लांट हैं अच्छा और परफेक्ट प्लांट है 있나 चेन प्लांट को आप लगा सकते इस टाइम कहीं भी आपको प्लांट देगे तो यह से दिखे रहना निकल के आते हैं तो इसको कट कर दीजिए इसमें रूट्स रहती है तो आप इसको एक पार्ट सेंड एक पार्ट मिट्टी और थोड़ी सी खाथ 10% 20% मिला के इसको लगा द इसको भी मैंने सिंगल सिंगल पत्तिय से ग्रोग रहा था और देख सकते हो इसकी भी इतनी अच्छी हो रही है यह बोड़ बना चले है कि यह विखें बना आ यहां पर देखिए यह एलोवेरा है जो मैंने लगा दिया था ऐसे ही पुरा इसका गमला तूट गया था तो इसके साथ लगाया था तो कितने ज्यादा प्लांट हो गए और यह प्लांट कितने बड़े हो गए एक पीपल का प्लांट निकल के आया है यह मैं ऐसे रहने दूँगा अपी तो बाद में निकाल के अलग कर दूँगा इसकी बन साइब ने के बनाने के लिए यहां पर मेरे जेड प्लांट है पीछे की तरफ एक और चेन प्लांट लगा हुआ है और कल के दिन में देखिए एक और स्टेंड बनाए यह जतने नीचे से इटे रखी है और इसके उपर लकड़ी के पट्रे रख दिये और इसके उपर मैंने यह टाइल से रखिए बड़ी बड़ी वाले तो इसके उपर स पूरा कर दिया है मैंने चुकार ताकि क्या है कि हम गमले में जब पानी दे टो कच्रा गिरे या पानी किरे तो डायरे चाहत के उपर ना रहे तो इस तरह से मैंने देखिए फिर भी मैंने जो गमले है उसके नीचे ठीकरी रखी है कि इसका ड्रेनेज अच्छे से प्रोपर खुला रहे अडेनेमें ट्रेनेज अच्छा खुला रहना चाहिए पानी रुकता है तो हमारे अडेनेम खराब हो जादे यह देखिया डेनेम की चोटी किस तरह लग रहे कैसी लग रहे है चरूर बताईएगा यहां पर इसमें भी अडेनेम देखि बेबी प्लांट है इनको भी रिपोर्ट करना है पर इतना याद ही नहीं रहता कभी टाइम इनी मिलता तो इससे ही है यह बी कटिंग मैंने लगा थी साथ में बर्साथ में ऐसे ही लगा दी ती यह कटिंग भी काफी बड़ी हो गई है नीचे से जादा ग्रोज भी हो रही है इसको भी रिपोर्ट करना है अब देखता हूं फरवरी में करूंगा और यहां पर साइपरस माइन एक रही है बाकि सब मैंने उस तरफ की हटा जब फैक दी यह हमारा अपरा जित्ता का प्लांट है इनमें काफी सारे सीट पॉर्ट बनें टेरो यह देखिए पूरा सीट पॉर्ट से पर गया है तो अब सोच रहा हूं इसको भी प्रूंड कर दूंगा मैं सीट तो इतने चाहिए नहीं क्योंकि इसमें अंदर भी काफी सारे मैंने सीट डाले से कुछ कुछ सीट रहने दूंगा उपर वाली जो ब्रांच है बड़ी-बड़ी उन सब को कट कर दूंगा था कि यह प्रॉपर सेप में रहे यह अच्वाइन है यह दे सीविन का वाइट और यह पिंक है अगेव है यह पूरा यहां पर जंगल है इसको में थोड़ा ठीक किया था कापी सारे प्लांट मैंने निकालने कालकर फेंक भी दिए यह मजर ओफ थाउजन है तो मजर ओफ थाउजन के कुछ प्लांट मैंने रखे बाकि सब फेंक यह मरवा का प्लांट है तुलसीची है और इदर बाजू फिर से मेरे अडेनियम स्टार्ट हो गए मेरा अडेनियम गार्डन यह सब छोटी-छोडी सीडलिंग है जो मैंने सीडलिंग अभी बताई आपको उसके साथ नहीं साथ की है सीडलिंग और देख सकते हो आप इनकी ग्रोध को मैंने रिपोर्ट किया था तो काफी बड़ी हो गई है तो इस तरह से मेरा गार्डन चल रहा है तो आपको मेरा गार्डन कैसा लगा कमेंट करके चरूर बताएगा और अच्छा लगा हो तो फ्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए का हमारे चैनल को सब्सक्राइ अब फिर चौप का भी टाइम है तो आट बजी चौप के भी जाना है तो आज की लिए इतना ही फिर मिनेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ आज की लिए इतना ही ओके फ्रेंड्स बाइ के पुल बाहिए टीज की लिए लाइक के भीडियो मेंगे चरिगे रसे फसे साथजित में वीडियों के रसे जो पका दो आट बोरे से साथ जयां के मेंगे नेक्स